शुरुआत हो चुकी है।
आशा करता हूँ आप सब बहुत अच्छे होंगे। तो दोस्तों ये आप देख रहे हैं, ये मैंने उस समय लाइव रिकॉर्ड किया था। आप ये देखिए, मैं आपको वीडियो से ही बताता हूँ। पावर डिसेंट शुरू हो गया था लगभग 20 मिनट पहले। हॉरिजॉन्टल वेलोसिटी 222, वर्टिकल वेलोसिटी 31, एल्टीट्यूड 3.5 किलोमीटर। मैंने आपको बताया था कि इस समय जो लैंडिंग का एरिया है वो बड़ा कर दिया था, साढ़े चार बाई ढाई दस चालीस गुना ज्यादा था। तो जो रोवर है, जो लैंडर है, विक्रम लैंडर, वो अपनी जगह निर्धारित कर सकता था। और जब ये अभी रफ ब्रेकिंग फेज में आ गए तो ऑटोमेशन पे चला गया ये, ठीक है। तो आप देखिए धीमे धीमे जो है, अभी देखिए, अभी मैंने आपको बताया था कि ये वाला जहाँ पे इसको लैंड होना है, ठीक है ना, ये फाइन ब्रेकिंग फेज, उसके बाद रफ ब्रेकिंग फेज, ठीक है। तो इस लैंडर को जब ये 30 किलोमीटर भी ऐसे लैंड करेगा, ठीक है, और उसके बाद फिर ये हॉरिजॉन्टल आएगा। तो यहाँ पे समझिए कि लगभग 1.58 किलोमीटर पर सेकेंड से इसको जीरो स्पीड पे लाना था। तो इसकी एक हॉरिजॉन्टल वेलोसिटी और वर्टिकल वेलोसिटी है, दोनों को ही कंट्रोल करना था। चलो देखो, ये मैंने पूरा उसी समय रिकॉर्ड किया है, मैंने अपना रिएक्शन भी रिकॉर्ड किया, मैं आपको दिखाऊँगा। देख सकते हो हॉरिजॉन्टल वेलोसिटी धीमे धीमे कम हो रही थी, वर्टिकल वेलोसिटी भी। इस समय नरेंद्र मोदी जो है वो लाइव हो गए थे, ठीक है ना। और ये सारे हमारे जो सुपर हीरो हैं, 635 करोड़, इंटरस्टेलर 800 करोड़ में बनी थी, 1100 करोड़ में बनी थी, आदि पुरुष 700 करोड़ में बनी थी, द मार्शियन 800 करोड़ में बनी थी, 635 करोड़ में। लूना मिशन 1600 करोड़ का था, जो चाइना नहीं कर पाया, जो रशिया नहीं कर पाया, जो इसराइल नहीं कर पाया, जो जापान नहीं कर पाया, वो हमने कर दिया। ये वर्टिकल फेज शुरू हो गया। देखो अब ये इसको देखो, इसको ध्यान से समझो, ठीक है। ये देखो, ये ऐसे आ रहा था ना, ठीक है। अब ये भाई देखो, इसने रफ, ये रफ फेज में एंटर किया, अब इसने रफ फेज पूरा कर लिया, ठीक है। अब ये आ गया फाइन ब्रेकिंग फेज पे, जिसमें वेलोसिटी को और कम करना है। तो हॉरिजॉन्टल वेलोसिटी, वर्टिकल वेलोसिटी कैसे कम हो रही है? इसके इंजन ऑन हो गए हैं, जो थ्रस्टर चार इंजन लगे हैं ना, वो यहाँ पे ऑन हो गए हैं। चलो आगे देखते हैं, ठीक है। अब जैसे ही ये वर्टिकल आया, ठीक है, क्योंकि पिछली बार दो किलोमीटर पे हमने चंद्रयान टू यानी कि लैंडर को खो दिया था, वो क्रैश कर गया था, है ना। इस बार जैसे ही दो किलोमीटर से नीचे आया, सब ताली बजाए, तो ये अब हॉरिजॉन्टल फेज में आ गया है। और अब यहाँ पे स्पीड को जीरो करना है। ये नरेंद्र मोदी उस समय जुड़े थे, हम सबने लाइव देखा ये। अभी देखो हॉरिजॉन्टल वेलोसिटी बिल्कुल जीरो हो गई है। देखिए आप, हॉरिजॉन्टल वेलोसिटी जीरो है, क्योंकि हॉरिजॉन्टल वेलोसिटी अगर जरा सी भी होगी, भाई देखो ये हॉरिजॉन्टल अगर इसको जरा सा भी तेज करेंगे ना, क्योंकि इसको उतरना यहाँ पे है, ठीक है, तो अब इसको ऐसे आना है, इसकी वर्टिकल वेलोसिटी पे फोकस किया जाएगा, हॉरिजॉन्टल पे नहीं। पिछली बार प्रोग्रामिंग ऐसे की गई थी, सॉफ्टवेयर ग्लिच आया था, हालाँकि इसरो ने माना नहीं, बट सॉफ्टवेयर ग्लिच से बस सबको पता थी बात। पिछली बार एल्टीट्यूड एल्टीट्यूड पे ही बात हुई थी, ठीक है।
तो वहीं पे ही प्रॉब्लम कर गया था वो, है ना, बाकी चीजों पे ध्यान ही नहीं दिया था और डिग्री वाला हिसाब किताब। इस बार 25 डिग्री तक इन्होंने कहा कि 25 डिग्री तक रोटेट कर लेना, कोई बात नहीं, और अगर कोई भी प्रॉब्लम आए तो सॉफ्टवेयर हर एक चीज को डिटेक्ट कर लेगा, क्योंकि यहां से मैन्यूवर जो है वो विक्रम लैंडर ही कर रहा है, इसरो से कोई कुछ नहीं कर रहा है, ठीक है। अब देखो, तो अब देखो इसकी वर्टिकल वेलोसिटी बढ़ रही है, मतलब वर्टिकल वेलोसिटी है लेकिन हॉरिजॉन्टल वेलोसिटी इसकी जीरो हो रही है, और एल्टीट्यूड देखो लगभग आधा किलोमीटर रह गया है, ये धीमे धीमे कम हो रहा है। अब ये देखो उतरता जा रहा है, ठीक है, देखो, ठीक है। बहुत लोगों को लगेगा कि यार अब तो इसरो में ही साइंटिस्ट, अभी Chandrayaan 3 के आगे बहुत कुछ है, अभी अब तो सूरज पे जाएंगे हम, आदित्य एल वन। मैं कल आपको बताऊंगा कि अभी इसरो क्या करेगा, ठीक है। देखो उत-, उतरता जा रहा है, उतरता 150 मीटर, ठीक है। ये आप एस सोमनाथ बैठे हैं, अच्छा के सिवन को भी बुलाया है, ठीक है, देखिए आपके बैठे यहां तो नहीं, के सिवन को भी बैठ-, बुलाया था पिछली बार Chandrayaan 2 जब नहीं हो पाया था, के सिवन रोए थे नरेंद्र मोदी के गले लग के। इस बार नरेंद्र मोदी ब्रिक्स में है, इससे अच्छा मौका कभी नहीं हो सकता। चाइना भी साथ में है, रशिया भी साथ में है, साउथ अफ्रीका भी साथ में है, तो इंडिया भी है, ठीक है, ब्राजील भी है, ठीक है। ये देखो अब ये जीरो हो गया, वर्टिकल वेलोसिटी भी देखो बिल्कुल कम हो गई, ये जीरो ही है, है ना। अब आप लोग सर पूरी जीरो क्यों नहीं हो रही है, वो थोड़ा बहुत रहता ही है यार। ये वर्टिकल वेलोसिटी है, ये देखो एल्टीट्यूड इसका लगातार कम होता जा रहा है, 30 मीटर, ठीक है। ये देखो अब इसी के ही ये पूरा सोलर पावर, ये देखो लैंड हो गए हम सब बहुत खुश। ये यार साउंड एक तो प्रॉब्लम किया है मेरे उस पर, बहुत गुस्सा ही मुझे, चलो कोई बात नहीं, फाइनली we landed. अब ये देखो नरेंद्र मोदी झंडा, भाई मैं तो पागल हो गया था, इतनी मजा आई, इतनी मजा आई, बहुत खुश हुआ। फाइनली हमने इतिहास रच दिया, भारत ने इतिहास रच दिया दोस्तों। वे-, Chandrayaan 3 हमारा सफल हुआ, 4 साल की मेहनत हमारी सफल हुई है, समझ रहे हो। तो एवरीवन इज सुपर हैप्पी। उसके बाद नरेंद्र मोदी का भाषण, आपको पता ही है, नरेंद्र मोदी ने अभी स्पीच दे रहे हैं इस समय जब मैं लेक्चर कर रहा हूं, और you know ये बहुत ही ज्यादा खुशी का पल है क्योंकि हमने इतिहास रच दिया है, ठीक है। लूना 25 फेल हुआ तो एक और ज्यादा एडेड प्रेशर था, बट ये होना ही था। आज मैंने दिन भर चंद्रयान पे ही लेक्चर लिए, कई मतलब बच्चे बोल रहे थे सर 2-3 दिन से काफी कुछ हो रहा है, लूना 25 मैं नहीं कर पाया था, बहुत कुछ बिजी था मैं, लेकिन मैंने कहा कि जिस दिन चंद्रयान लैंड होगा ना उस दिन ये भी पॉसिबिलिटी थी कि शायद Chandrayaan 3 को पोस्टपोन कर दिया जाए, बट ऐसा कुछ भी नहीं होने वाला था। मुझे पता था आज ही लैंड होगा, वो 1% पॉसिबिलिटी थी। मैंने आपको सुबह ही बोला था कि भाई बहुत कम ही चांसेस है, क्योंकि देखिए अभी अब ये 14 दिन तक 15 दिन तक एक लूनर डे है, यानी कि 1 lunar day equal to 14 earth days. तो ये 14 दिन तक, क्योंकि सूरज सीधा सीधा सामने है, 14 दिन तक अब ये पूरा जो इनके स्पेक्ट्रोमीटर्स हैं, ठीक है, उसके साथ अब ये चांद को देखेगा। साउथ पोल पे, डार्क ऑफ the moon पे आज तक कोई भी नहीं गया है।
और आपको बता दूं, जब चंद्रयान चंद्रयान ने जब पहला 2009 में चंद्रयान आया तो उसने क्रैश लैंडिंग की थी, ठीक है, और जैसे ही क्रैश लैंडिंग की डस्ट उठी और उसी डस्ट को आंका था, उसी डस्ट को एनालाइज किया था, तब पहली बार यह पता चला था कि चांद पे वाटर है। यह चंद्रयान नहीं खोजा था कि चांद पे वाटर के ट्रेसेस मिले हैं हमको, पहले कभी हो गया, अब नहीं, ठीक है। अब उसके बाद चंद्रयान टू जब 2019 में गया तो वो लैंडर ऑर्बिटर तो था ही था, ठीक है भाई, ऑर्बिटर तो था ही था ना, तो इस बार ऑर्बिटर की जरूरत नहीं थी, ऑर्बिटर लगातार चक्कर काट रहा था, वहां से जो लैंडर निकला ना वो क्रैश किया 800 मीटर, जहां पे उसको क्रैश करना था, जैसे ये है यहां भाई वेलोसिटी जो है, वेलोसिटी पे उसका काबू नहीं रहा, हॉरिजॉन्टल वर्टिकल वेलोसिटी की दो किलोमीटर तक धज्जियां उड़ गई थी। तो उसके बाद ये सीधा ये जहां पे इधर पे लैंड करना था, लेकिन इधर इधर 800 मीटर के इधर पे लैंड हुआ, एरिया भी कम था, ये भी एक बहुत बड़ी दिक्कत थी। इस बार एरिया बड़ा कर दिया और वैसे भी बोला कि सारे सेंसर फेल हो जाए, सोमनाथ ने क्लियर बोल दिया इंजन फेल हो जाए, सेंसर फेल हो जाए, लैंडिंग होके रहेगी, लेकिन कुछ भी फेल नहीं हुआ। बहुत आशीर्वाद रहा ये, ठीक है। चंदा मामा दूर के पुए पकाए पूर के, तो जो नरेट कर रहे थे उन्होंने भी यही बात बोली कि चंदा कौर यहां पे भारत को मां कहता है नरेंद्र मोदी में भी, और चांद को मामा कहते हैं। क्या बात है, बहुत बढ़िया, क्योंकि भाई भाई है, आपको पता है ना कि चांद कैसे टक्कर हुई थी भीषण, तब जाके चांद जो है वो धरती से निकला है, है ना। तो ये हिसाब किताब है। बाकी हर कोई एवरीवन was super happy, super related. और अब देखिए आप पूरी दुनिया से रिएक्शन आएंगे। तो जैसे ही ये लैंड हुआ तुरंत मैंने वीडियो बनाया, इतिहास रचा है। आप देखिए बहुत कुछ अभी होने वाला है। तो इसरो रुका नहीं है, इसरो अभी बहुत ढेरों मिशन जो है वो लाइंड अप है और ये भारत की साख को बहुत ऊपर बढ़ाता है, सॉफ्ट पावर बन के जो हम उभरे हैं। और इसरो ने जो काम किया, इसरो ने यह बता दिया है कि आपको हजारों करोड़ खर्च करने की जरूरत नहीं है, कम बजट में हम ऐसा स्पेसक्राफ्ट बना देंगे कि आपके होश उड़ जाएंगे। ये इसरो ने कमाल किया है। एस सोमनाथ की पूरी की पूरी टीम को बहुत बहुत बधाई। और मूवी बनाना शुरू कर दो भाई, प्लीज मूवी बनाओ इस पे, बिल्कुल मूवी बनाओ, ऐसे मुद्दों पे तो मूवी बननी चाहिए। साथ ही साथ कितने लोग इंस्पायर हो गए होंगे, कितने बच्चे इंस्पायर हो रहे होंगे कि हमको साइंटिस्ट बनना है। यही तो खासियत होती है कि एक मिशन जब सक्सेसफुल होता है ना तो फिर पूरा देश पीछे लग जाता है। तो हम तो बहुत बहुत बधाई देंगे। और जैसा कि हमने बताया कि काफी क्रूशियल मोमेंट था, मैं एक घंटे से देख रहा हूं, पांच बजे से मैं लगातार लगा हुआ हूं, और मुझे बस ये डर था कि कहीं ऐसा ना हो कि मतलब देखो ठीक है, यहां पे सबके डाउट्स क्लियर थे, एस सोमनाथ ने बोला ऐसा कुछ भी नहीं होने वाला, और फिर भी दुखदुखी मची हुई थी अंदर से कि भाई ये कुछ गड़बड़ ना हो जाए कहीं। तो ये सारी चीजें थी, बट अच्छा है जो हुआ बहुत अच्छा हुआ। बाकी अब वीडियो का सिलसिला शुरू करेंगे हम, बधाइयां आएंगी, पूरी दुनिया ने क्या कहा सब कुछ मैं आपको सिलसिलेवार से बताऊंगा। तो फिलहाल भारत ने इतिहास रच दिया है और आप सबको बहुत बहुत बधाई। Thank you so much.